Hello guys, very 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 welcome to my YouTube channel Technical DNA once again with a new video of HTML. So guys, इन दिनों में HTML की वीडियोस ही अपलोड कर रहा हूँ और हर दिन एक नए topic के साथ मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ HTML की वीडियोस। सो गाइस, आज की जो वीडियो है वो भी एक फुल प्रूफ नया, मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, आ, एक फुल नया topic के साथ ये वीडियो आप लोगों के लिए मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ, प्रेजेंट कर रहा हूँ, परोस रहा हूँ। इसको अच्छे से खा लीजिए, <laughs> ठीक है गाइस। तो बेसिकली आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आज का जो वीडियो है उसका topic का नाम सुनते ही आप, मतलब मैं नहीं बोलूँगा, मैं नहीं बोलूँगा, आपका हाथ जो है ऑटोमेटिकली लाइक बटन पर जाएगा और डबल टैप करोगे और टक से मेरा वीडियो लाइक कर दोगे, ठीक है गाइस। सो ये आज आप सबका ऑटोमेटिकली होगा। जैसे ही आप लोग मेरा कोड देखोगे एंड मैं, आप लोग को समझ में आएगा कि how to create H T M L forms, वैसे ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ऐसे ठक से सब्सक्राइब ठोकोगे और एकदम फट से बेल आइकन को दबाओगे और जैसे ही वीडियो ख़त्म होगी बिना आप कुछ सोचे समझे आज का वीडियो दोस्तों में शेयर करोगे। I am damn sure. So guys, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं नहीं बताऊंगा कि क्या क्या करना है आप लोग को, आप लोग आज अपनी जिम्मेवारियां खुद निभाना, ठीक है। सो, चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो let's guys, H T M L forms जो है एक डिफिकल्ट topic है, रियली एक डिफिकल्ट topic है H T M L forms. And लेकिन मैं इसको जो है जितना ज़्यादा हो सके सिंपल करके समझाने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊँगा कि जो HTML forms है ना, वो बेसिकली इसमें एक topic है जिस, जिसमें हर एक स्टूडेंट, हर एक नया बिगिनर जो, अ, HTML developer है वो कंफ्यूज होता है और उस topic को मैं आप लोगों के लिए हाईलाइट करूँगा कि इस topic को अच्छे से समझिएगा, ठीक है। सो, ये सब आज हम लोग डिस्कस करेंगे। सो बिफोर बिगिनिंग या before, uh, diving into the practical coding, मैं आप लोगों को सबसे पहले डिस्क्राइब करना चाहता हूँ कि what is H T M L forms, ठीक है। HTML form क्या होता है बेसिकली। देखिए, अगर मैं form का एक बेसिक डेफिनेशन बोलूँ, सो form एक सेक्शन होता है आपके web page में, ठीक है। form क्या होता है? form एक सेक्शन होता है आपके web page में। उस पर्टिकुलर सेक्शन में आप कुछ कंट्रोल्स प्रोवाइड कराते हो, कुछ कंट्रोल्स डिस्प्ले करते हो अपने web page पे। जैसे आपका हो गया edit box, radio buttons, combo boxes, जिसे हम लोग बहुत बार ड्रॉप डाउन मेन्यू भी कहते हैं, हाँ, date picker, time picker, colour picker, ये सारी जो कुछ चीज़ें हैं ना वो आप लोग प्रोवाइड कराते हो, कुछ कंट्रोल्स जिससे कि यूज़र जो है वो अपना मतलब चीज़ों को मतलब सिलेक्ट कर सके।
और वो सारे जो कंट्रोल्स है आप यूज़ करते हो यूज़र से कुछ एक इनपुट लेने के लिए या कोई चीज़ सिलेक्ट करवाने के लिए या कोई एक डेटा फिल कराने के लिए। एंड then जो है गाइस उस डेटा को आप सेंड करते हो किसी सर्वर साइड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर या सर्वर पे आप सेंड करते हो। बेसिकली ज़्यादा अगर मैं डीप में ना जाऊँ तो आप उसको सर्वर पे सेंड करते हो और आप उसको सेंड नहीं करते। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करते हो आपका HTML जो वेब पेज है वो ऑटोमेटिकली सेंड कर देता है उस पर्टिकुलर फाइल पे जहाँ पे आपने कोडिंग करके रखी है कि इस डेटा के साथ क्या करना है। बट क्योंकि हम लोगों ने अभी सर्वर साइड लैंग्वेज नहीं सीखी है, इसीलिए अभी हमारा काम सिर्फ इतना होगा कि हम लोग कैसे फॉर्म्स डिस्प्ले कर सकते हैं या फॉर्म के कंट्रोल्स डिस्प्ले कर सकते हैं। डेटा को प्रोसेस करने का काम, डेटा को डिस्प्ले करने का काम, डेटा को डेटाबेस में इंसर्ट करने का काम जो है वो हमारा नहीं होगा। So after watching this video you will be able to create an HTML form, ठीक है। मतलब आपको कोई भी कह दे कि जो भी आपका नाम है ए बी सी डी, आप मुझे HTML में एक form क्रिएट करके दे दीजिए, और जैसे ही वो आप उस मतलब वो आपको बोलेगा, आप उसको फटाक से HTML में form करके दे दोगे क्रिएट, और उसके साथ वो form, वो form के साथ फिर वो जो करना चाहे करेगा। लेकिन आप इस लायक हो जाओगे कि आपको कोई बोले कि HTML में एक ब्यूटीफुल form बना दो, क्रिएट कर दो, सो वो आप कर पाओगे। एंड आज की वीडियो में मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि HTML forms बनाते वक्त किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आपका एक्सेसिबिलिटी इंक्रीज हो। Okay, so let's get started. So guys चलिए अब चलते हैं अपने प्रैक्टिकल में। सो, मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ अपना this PC,
Run dialog type the name E E colon. Te- desktop list. Google Chrome 441. Local disk left parent equal Y YouTube. Items space select. Items space select. Items lecture 16.
यहाँ पे लेक्चर 17 बनाता हूँ folder,
New folder edit select L E C T U R E 1 7.
sorry. और गाइस अगर आप लोगों को आ, मतलब प्रैक्टिकल फाइल्स गूगल ड्राइव में जो मैं अपलोड करूँ, अगर एक्सेस करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप लोग मुझे बेझिझक नोटिफाई कर सकते हो कमेंट करके, आप लोग बताना मुझे अगर कोई दिक्कत आ रही है तो।
Lecture 17. Run dialog type the O T E P A D text unavailable desktop list untitled dash note. Blank blank.
होप्स हो कि नहीं आनी चाहिए, ठीक है।
Blank.
ओके गाइस, तो यहाँ पे लिखता हूँ अपना बॉयलर प्लेट HTML का एकदम बेसिक से कोडिंग आज करता हूँ ताकि आप लोगों को भी क्लियर हो कहाँ से क्या हम लोग करेंगे आज। So less bang
Less bang. Caps lock on. O C T Y E E. Caps dot type A T M L H T M L. Less A T M L H T M L.
less H T M L less less H T M L less H E A D less less H E A D less E T A
Less slash T M L H T M L blank. Less A E A D head greater. Less slash A E A D head greater blank. Less E T A meta space C A R S E T charset equals equal T E S R E A H C C A R S E T charset equals quote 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 U T F S 8 carriage return greater less E T A meta space A A E name equals quote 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 V I E W P O R T carriage return space C O N T E N T content equals quote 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 W I D T H with equal D E V I C E device W I D T H with space I N I T I L initial S C A L E scale equals one one dot zero carriage return greater less T I T L E title greater caps lock T M L caps lock H T M L F O R M S form slash T I T L E title greater less slash head carriage return
C A R S E T U T F dash eight greater less data name equals to greater than title. अभी guys HTML form एक बहुत बड़ा topic है तो इसको मैं आज एक वीडियो में तो नहीं कर पाऊंगा complete,
less B O D Y body greater less slash B O D Y body greater blank less body greater blank.
But जैसे जैसे मुझसे हो पाएगा मैं इसको मतलब करता जाऊंगा इसके अदर पार्ट्स भी अपलोड। होप सो कि दो से तीन पार्ट में ये हो जाएगा कंप्लीट।
Save as dialog.
सो यहाँ पे लिखता हूँ H T M L underscore form H T M L,
HTML HTML line O R M S forms dot HTML. Items view. Preview local disk left parent E Y items view I, space select space select lecture 70 space select file name HTML
यहाँ पे अपलोड, सॉरी अपलोड नहीं, सेव कर दिया।
less body greater blank
Okay, let me create an heading one, लिखता हूँ
less H1 H1 greater caps lock on HTML caps lock off HTML space F O M M R M S R M slash H1 greater less H1 greater HTML forms less slash H1 less greater carriage greater less blank
okay, इतना कर लिया। लेस पैराग्राफ लिखता हूँ।
less P P greater less slash P P greater blank I N N C A I S this space R A C T I C A L practical W E W I L L will space L E R N learn T O 2 space C R E A T E create space O R M S forms space D N space I T S S space D I F F R E N T different space C O N T R O L S controls space U S I N G using space H T M L H T M L.
So in this will to create forms and its different H T M L, यहाँ पे लिख दिया मैंने।
In this practical, we will learn to create forms and its different controls using HTML. Less slash P carriage return.
तो गाइज आज के प्रैक्टिकल में हम लोग ज़्यादा नहीं देखेंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ें देखेंगे। ये कैसे हम लोग form डिफाइन करते हैं, एक सिंपल टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करते हैं, text box sorry text box कैसे क्रिएट करते हैं और उसका एक लेबल कैसे हम लोग स्पेसिफाई करते हैं, दैट्स इट, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है।
Less slash P greater blank.
ओके, सो अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेस देन का symbol, form,
Less F O R M form greater
form greater, enter enter, less slash F O R M, okay
less slash F O R M form greater blank less form greater blank less slash slash form greater less slash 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 blank.
okay. So देखिए गाइस, ये जो form जो टैग है ना, form या form टैग क्यों मैं बोल रहा हूँ, लाइक चलिए मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ये जो form टैग है ना, ये form टैग शुरू करते ही मैंने क्या बोला, H T M L web page के अंदर में ये form टैग स्टार्ट करते ही दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं हमारे वेब पेज में। फर्स्ट, ये form टैग स्टार्ट करने के साथ ही आपको एक form क्रिएट करने के लिए ग्रुप ऑफ, ठीक है, group of H T M L tags का यूज़ करना पड़ता है, जिनका डेटा जो है वो एक दूसरे के साथ लिंक्ड होता है। मैंने क्या कहा कि आपको बहुत सारे टैग को यूज़ करना होता है, हर एक टैग का अपना एक काम होता है, हर एक वर्क होता है बाकी टैग्स की तरह, एंड वो हर एक टैग एक दूसरे से लिंक्ड होंगे, ठीक है। तो ये एक बहुत ही ब्रॉड कॉन्सेप्ट शुरू होगा। सेकेंडली जो होता है इसमें कि ये जो form है, ये form टैग को यूज़ करने के साथ ही बहुत सारी जिम्मेवारियां आपके हाथों में आ जाती हैं एज अ वेब डेवलपर। क्या क्या? First, creating an accessible controls for the form, ठीक है, पहली जिम्मेवारी। दूसरी जिम्मेवारी, uh, assign proper validations on the control of the HTML form, and thirdly processing the users data on the server side. ठीक है, ये तीन बहुत ही बड़ी जिम्मेवारियां आपके हाथों में आती हैं। इनको अगर आप सही से नहीं निभाते हो तो बहुत ही बुरा होता है। एंड दो तो निभा लेते हैं लोग, लेकिन मोस्ट ऑफ द डेवलपर्स, या कहूँ तो 95 डेवलपर्स, इंडियन डेवलपर्स की बात बोलूँ तो बाहर कंट्रीज में तो ध्यान रखा जाता है, बट इंडिया में 95% डेवलपर्स या उससे भी ज़्यादा जो परसेंटेज के डेवलपर्स हैं वो फर्स्ट पॉइंट का तो ध्यान रखते ही नहीं है कि make a accessible, make an accessible controls for, uh, for the form. ठीक है, ये, ये पॉइंट का तो ध्यान कोई भी नहीं रखता। ठीक है, हमारे इंडिया के बात बोल रहा हूँ, सबके लिए नहीं है, बट हमारे इंडिया में अवेयरनेस आनी चाहिए। ठीक है, नाउ ये जो सेकंड और थर्ड जो चीज़ है ये हम लोग सीखेंगे when we will learn JavaScript and PHP। But अभी हम लोग सिर्फ एक सिर्फ स्ट्रक्चर बिल्ड कर रहे हैं, सो फिर, आ, जो है वो मतलब आपको उसी पे ध्यान देना है, राइट। अच्छा, ये एक चीज़ बता दी। दूसरी चीज़, आपको HTML form जब, आ, मतलब कहा जाएगा, लाइक मान लो कि मेरा एक टीम है, let's see technicaldna team है, ठीक है, एज्यूम करिए एक डे-, उसमें एक डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है। अब वहाँ पे आप में से कोई भी जो भी मेरा वीडियो देख रहा है, मैं उसको टारगेट करके बोल रहा हूँ, कोई भी जो है वो मेरे टीम में काम कर रहा है as a developer, as an HTML developer, and मैं बैक एंड संभाल रहा हूँ, वो फ्रंट एंड संभाल रहा है, लेट्स सी, ठीक है। तो वो मुझे HTML form बना के देगा प्रॉपर कंट्रोल के साथ, input boxes, combo boxes, date picker, सब कुछ बना के देगा, जो जो मुझे रिक्वायर्ड होगा मैं उसको बोल दूंगा। एंड वो अपने form को यहाँ तक कर देगा एबल कि form के बटन पर सबमिट करते ही जो है वो, अ, मतलब form सबमिट हो जाए और डेटा जो है वो बैक एंड पे चला जाए। अब एज अ बैक एंड डेवलपर मेरा काम ये होगा कि जो डेटा मुझे मिल रहा है उस HTML form से उसको प्रोसेस कराना, ठीक है। सो इस तरीके से जो है काम होता है forms में। तो form एक बहुत बड़ा topic है, अ, थ्रू द वेब डेवलपमेंट, बहुत ही बड़ा topic है। आपको PHP में, में भी form हैंडलिंग का एक topic देखने को मिलेगा, जावास्क्रिप्ट में भी आपको मिलेगा form वैलिडेशन का topic, HTML में तो हम लोग अभी सीख ही रहे हैं। तो form वैलिडेशन, form का जो topic है बहुत बड़ा, अ, topic है थ्रू आउट द वेब डेवलपमेंट, और form बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है। अभी form जब भी मैं बोल रहा हूँ form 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 form, तो आपको ये लग रहा होगा कि form means login form, sign up form, but not login form, sign up form नहीं। आप जो सर्च बटन पर जो क्लिक करते हो वो भी एक form है। हर एक ऐसा सेक्शन जहां पे आप अपना डेटा फिल कर पा रहे हो उसे हम लोग form कहते हैं HTML में, ठीक है, या web development. Okay, so basic जो चीज़ थी form के मैंने क्लियर कर दी। अब चलिए कोड, कोडिंग करते हैं।
Okay guys, so form के ऊपर ना कुछ एट्रीब्यूट्स लगते हैं। यहाँ पे जो टैग जो है, ये टैग में लिख दिया form tag less form greater less form greater, ये लिखने मात्र से कभी हमारा form सबमिट नहीं होगा। इसके ऊपर में हम एक अलग से एट्रीब्यूट स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है। हम इस पर स्पेसिफाई करते हैं कि लाइक आईडी, तो आईडी और क्लास तो हम लोग स्पेसिफाई करते ही हैं। Then अगर बात करूं अदर कुछ एट्रीब्यूट्स की, तो हम लोग ये भी स्पेसिफाई करते हैं एट्रीब्यूट से कि डेटा सबमिट होने के बाद किस फाइल पर डेटा सेंड होना चाहिए। जो डॉट पी एच पी फाइल है उसका लोकेशन हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, जैसे इमेज फाइल का देते हैं लोकेशन, वैसे यहाँ पे भी देते हैं। Then एक और एट्रीब्यूट इसके थ्रू हम बताते हैं कि किस मेथड के थ्रू डेटा सबमिट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है मैं आपको बताते जाऊँगा एडवांस लेवल पे। अभी बस form क्रिएट करना सीखिए, ठीक है। ओके, सो हम लोगों ने form टैग को लिख दिया। अब देखिए जैसे ही मैं इसको सबमिट कर रहा हूँ, उसको ओपन भी कर लेता हूँ,
Lecture 17 row 1 column 2 lecture 17 with selected HTML line form.
Enter करता हूँ,
Type colon Chrome HTML document size colon 320 8 state modified colon HTML forms dash Google HTML forms.
देखिए
Heading level 1 HTML forms. In this practical we will learn to create forms and its different controls using HTML. In this, in this practical we will learn to create
तो यहाँ पे पैराग्राफ के अलावा अदर कोई चीज़ शो नहीं हो रही है, because खाली form टैग लिख देने से कुछ नहीं होता, इसके अंदर कंट्रोल्स क्रिएट करना होता है, ठीक है। Okay
Lecture 17 row 1 HTML line HTML less form greater blank.
okay guys, actually guys मैं बहुत ज़्यादा डर रहा हूँ because form ना इतना बड़ा topic है कि मैं, मैं लाइक ये इतना बड़ा topic है ना कि एक topic अगर आप शुरू कर देंगे ना तो फिर आपको खुद पता नहीं चलेगा कि आप कहाँ तक बोलोगे, कहाँ तक। अभी यहाँ पे मैं अगर ये समझना शुरू कर दूँ कि सबमिट बटन कैसे बनाते हैं तो मैं भटक जाऊँगा अपने topic से। तो बहुत ही बड़ा topic है, बहुत ही ब्रॉड topic है, इसलिए एकदम संभल संभल की चीज़ों को आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो तो बिल्कुल भी मतलब कंसिडर करिएगा बिल्कुल।
Less form greater blank.
Now let's see, अब यहाँ पे <clears throat> ठीक है सबसे पहला टैग हम सीख रहे हैं form के अंदर में, वो होता है लेस फील्ड सेट ग्रेटर। क्या है? Less field set greater, less F I E L D S E T greater. ये टैग क्या करता है? ये टैग फील्ड्स का मतलब देखिए फील्ड्स क्या होते हैं, आप जो टेक्स्ट बॉक्स बनाते हो वो भी एक फील्ड है, कॉम्बो बॉक्स भी एक फील्ड है, डेट पिकर भी एक फील्ड है, रेडियो बटन्स भी एक फील्ड है, चेक बॉक्सेस भी एक फील्ड है। हर एक कंट्रोल जिसके थ्रू यूजर अपना डेटा सिलेक्ट या एंटर कर पा रहा है उसे हम लोग HTML form में फील्ड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फील्ड्स बोलते हैं, इनपुट फील्ड्स, ठीक है। नाउ ये जो फील्ड्स हैं, इन फील्ड्स का ग्रुप या यूँ कहो कि form के अंदर में अलग अलग सेक्शन बनाने का काम करते हैं। अच्छा मान लीजिए आ, आप लोग, अच्छा आप लोगों ने अगर मान लीजिए कि लाइक अगर आप लोगों ने ऑनलाइन शॉपिंग की होगी, वेब ऑनलाइन web page वगैरह पे शॉपिंग वगैरह अगर की होगी, तो आप लोगों ने एक चीज़ ध्यान दी होगी, वहाँ पे सबसे पहले ऊपर में आता है पर्सनल डिटेल्स ग्रुपिंग, ऐसा करके आता है। ग्रुपिंग तो वहाँ पर नहीं बोलता है, एक्सेसिबिलिटी इशू की वजह से हेडिंग आती है पर्सनल डिटेल्स। वहाँ आपसे आपसे मांगता है first name, last name, phone number, email address, उसके बाद आपका अकाउंट का पासवर्ड, ये सब मांग लेता है। सेकेंड आता है आपका एड्रेस डिटेल्स, तो उसमें आपका एड्रेस मांगता है, address, address line one, address line two, address line three, इस तरीके से मांगता है। फिर आता है पेमेंट डिटेल्स, उसमें आपने अगर डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया तो डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड जो भी है, credit card, bank account, net banking, जो भी आपने किया है मतलब क्रिएट, वो सब वहाँ पे मतलब आता है, ठीक है। लेकिन क्या ये सारी डिटेल्स अलग अलग फॉर्म के होते हैं? नो, एक ही फॉर्म फॉर्म के होते हैं जिसमें आपके सारे के सारे ऑर्डर के रिगार्डिंग डिटेल्स मांगे जा रहे हैं, पेमेंट के रिगार्डिंग डिटेल्स मांगे जा रहे हैं, राइट। तो वही फॉर्म में अलग अलग सेक्शन क्रिएट करने के लिए हम लोग इस फील्ड सेट को यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ field set less F I E L D S E T
Less. F I E L D S E T. Field set greater. Less slash F I E L D S E T.
less slash F I E L D S E T, ये मैं लिख दिया।
Field set greater.
अब जैसे ही मैंने लिखा तो हम तो हम लोगों ने एक चीज़ क्रिएट कर दी।
Blank.
क्या क्रिएट कर दी? हम लोगों ने एक ग्रुप क्रिएट कर दिया फील्ड्स का, ठीक है। अब इस ग्रुप तो क्रिएट कर दिया, ग्रुप क्रिएट करने के बाद एक उसका एक नेम भी तो शो होना चाहिए ना कि इस ग्रुप का नेम क्या है, लाइक पर्सनल डिटेल्स, तो इसका नाम तो रखना पड़ेगा ना पर्सनल डिटेल्स, तो वो नाम कैसे शो कराएंगे? तो वो नाम मैं चाहूँ तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि एक हेडिंग टू के अंदर में पर्सनल डिटेल्स हेडिंग लेवल टू, लेकिन वो एक्सेसिबल वे नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ less H two, लिखता हूँ
Less H two H two greater. P E R S O N A L personal space D E T A I L S D slash H two H two greater.
details, Save करता हूँ,
HTML forms dash Google Chrome row 1 HTML form HTML heading level 1 in this practical we will heading level 2 personal details heading level 2 personal details
रिफ्रेश करता हूँ। अब देखिए देखा इस तरीके से यहाँ पे शो। अब बोलोगे यहाँ पे क्या एक्सेसिबिलिटी एक्सेसिबिलिटी इशू है, क्या इशू है?
HTML HTML
जब ऊपर से टैब प्रेस करके जब कोई जाएगा तो टैब प्रेस करने पे कंटेंट पे फोकस नहीं जाता कहीं। आप, आप लोगों को पता होगा, ये बेसिक, बहुत ही बेसिक नॉलेज है। टैब प्रेस करने पे हमेशा control by control, button by button या इंटरेक्टिव एलिमेंट्स के एलिमेंट्स से इंटरेक्टिव, क्या बोल रहा हूँ, मतलब इंटरेक्टिव एलिमेंट्स पे आप जंप करते हो, buttons, links, controls, edit box, combo box, इन सब पे जंप करते हो। तो टॉप में किसी अदर जगह पे वहाँ सीधे टैप करके किसी अदर ग्रुप में वो जंप कर रहा है तो वहाँ पे वो ग्रुप का नाम बोलेगा ही नहीं, उसको डाउनलोड करके उसको देख, देखते रहना पड़ेगा। तो ये एक्सेसिबिलिटी इशू है। अब सेम कोड को मैं अगर चेंज कर दूँ, मान लीजिए
less slash field set less H2 great less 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 H unselected line feed less field set greater blank
ये एच टू का हटा दिया, ये ब्लैंक लाइन मान लेता हूँ, एक टैग है legend tag, less L E G E N D.
less L E G E N D legend greater
ये लेजेंड टैग जो है इस ग्रुप का नाम डिसाइड करता है, मतलब नाम नाम डिफाइन करने में हेल्प करता है। लिखता हूँ personal
P E R S O N A L personal space D E T A I L S detail slash L E G E N D legend greater HTML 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 heading level 1 HTML in this practical we will learn to create forms and its different grouping personal details.
details legend, save, refresh. देखिए देखा यहाँ पे बोल रहा है ग्रुपिंग पर्सनल डिटेल्स। अब यहाँ पे कोई टैप करके जाएगा तो बोलेगा पर्सनल डिटेल्स ग्रुपिंग, इस तरीके से यहाँ पे बोलेगा।
HTML HTML
अब आप बोल बोलोगे कि लक्ष्मण भाई ये ये सब तो ठीक है, लेकिन हम लोग ऐसा क्या कर सकते हैं कि ये हेडिंग लेवल टू में भी शो हो और इसकी एक्सेसिबिलिटी भी ना भंग हो। तो वो भंग ना होने के लिए हमें एक दंगा करना पड़ेगा, दंग करना पड़ेगा। वो क्या है?
less slash
वो ये है कि हम लोग HTML में हम लोग वो पढ़े ना, लाइक नेस्टिंग टैग्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ा होगा।
Less slash.
तो बस वही एच टू के अंदर में लेजेंड को नेस्ट कर दो या या लेजेंड के अंदर में एच टू को नेस्ट कर दो, इट्स डिपेंड ऑन यू, ठीक है।
Less slash body. Less slash form greater. Less slash fields greater. Less legend greater personal.
अब इतना मैं आप लोगों को करके नहीं दिखाऊंगा, ठीक है, बहुत हो गया।
Carriage return. Less legend blank.
ओके, नाउ अब यहाँ पे जो है guys very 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 interesting, यहाँ पे हम लोग क्रिएट करेंगे अपना फर्स्ट इनपुट। चलिए क्रिएट करते हैं। अब देखिए कोई भी, मैंने क्या बोला, कोई भी आ, मतलब आपका एडिट बॉक्स हो गया, रेडियो बटन्स हो गए, कॉम्बो बॉक्स हो गया, कुछ भी हो गया, ठीक है। अगर कॉम्बो बॉक्स को अगर हम लोग छोड़ दें, उसके अलावा जितने भी आपके इनपुट कंट्रोल्स होते हैं जिनके थ्रू आप यूजर्स यूजर से इनपुट लेते हो, चाहे वो check box, radio buttons, text box, phone number, email, कुछ भी लेते हो, उनके लिए आपको एक ही टैग को यूज़ करना पड़ेगा जिनका नाम है इनपुट टैग, ठीक है। लक्ष्मण भाई ये क्या, जब एक ही टैग से जब हम लोग अलग अलग चीज़ क्रिएट करेंगे तो फिर हम हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सा टैग किस चीज़ के लिए है। लाइक एक टैग से मल्टीपल काम कैसे होंगे होंगे मैं बताता हूँ कैसे। लिखिए यहाँ पे less input greater, less
Less legend blank. Less. I N P U T.
input space, यहाँ पे ग्रेटर लगाता हूँ, बस इतना ही लिखना है आपको।
Input space. Space. Greater. Less input greater. Less. I N P U T greater.
सेव करता हूँ,
HTML forms dash Google HTML.
रिफ्रेश करता हूँ, देखते हैं कुछ आया कि नहीं।
HTML. Grouping edit.
तो यहाँ पे
Personal details. Edit.
सिर्फ कुछ एडिट आ गया जिसमें आप कुछ लिख सकते हो।
Personal. Blank. Blank. A A A A A A A. Spell out of spelling error blank.
तो ये हो क्या रहा है मैं समझाता हूँ क्या हो रहा है।
A A A. HTML line HTML.
देखिए इनपुट से हम लोगों ने ये बता दिया कि हम लोग इनपुट ले रहे हैं यूज़र से, या हम लोग ऐसा कोई कंट्रोल बना रहे हैं जिससे कि यूज़र इनपुट दे सके। लेकिन लेकिन उस इनपुट का टाइप, लाइक रेडियो बटन है, चेकबॉक्स है, कॉम्बो बॉक्स है, डेट पिकर है, टाइम पिकर है, क्या है ये बताने के लिए हम लोग यहाँ पे एक एट्रीब्यूट यूज करते हैं जिसका नाम है टाइप एट्रीब्यूट्स। आपको सिर्फ टाइप एट्रीब्यूट की अलग अलग वैल्यूज चेंज करनी है एंड आपका अलग अलग इनपुट फील्ड ऑटोमेटिकली डिस्प्ले होगा, ठीक है। So let's do it.
T. Greater.
तो ये इनपुट में ग्रेटर के पहले यहाँ पे स्पेस करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ type equals to
Space. T Y P E. Type equals. Quote. Quote.
quote quote.
Quote.
अब इन डबल कोट के बीच में मैं आके लिखता हूँ यहाँ पे टेक्स्ट, तो हमारा सिंपल एक टेक्स्ट बॉक्स डिस्प्ले हो जाएगा।
T E X T.
सेव करता हूँ,
HTML forms dash Google Chrome row HTML.
रिफ्रेश करता हूँ, देखिए
HTML. Heading level 1 H. And is practical grouping personal details. Edit.
अब यहाँ पे बोले बोलोगे आप लोग कि लक्ष्मण भाई यहाँ पे क्या चेंज हुआ, पहले भी एडिट अभी भी एडिट, तो यहाँ यहाँ पे चेंज क्या हुआ? तो यहाँ पे चेंज नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ बिकॉज टाइप की जो बाय डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू होती है किसी भी इनपुट टैग की वो होती है टेक्स्ट, इसलिए यहाँ पे कोई चेंज नहीं हुआ। अगर मैं यहाँ पे चेकबॉक्स लगा दूँ तो यहाँ पे एक चेकबॉक्स डिस्प्ले होगा, अगर मैं यहाँ पे एक रेडियो लगा दूँ उस उस type equals to double quote के अंदर मैं रेडियो लिख दूँ रेडियो बटन डिस्प्ले हो जाएगा, तो ऐसे डिस्प्ले होगा आपका, ठीक है। ओके, सो सिर्फ आपको जो है वो टाइप की वैल्यू चेंज करनी है।
HTML line HTML.
Okay,
T quote greater.
अभी आप लोगों ने आ, आ, मेरे पहले के वीडियोस देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा HTML में आईडीज़ क्या होते हैं। आईडीज़ क्या होते हैं? एक किसी भी एक एलिमेंट का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है जिसको स्पेसिफाई करने के लिए हम लोग आईडी टैग का यूज़ करते हैं, ठीक है। ओके, सो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ पता चलेगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, एक इनपुट की एक आईडी क्रिएट करता हूँ, space ID equals to,
Quote greater. Space. I D is equals quote quote quote.
let's see हम लोग यूजर से मांग रहे हैं फर्स्ट नेम, तो फर्स्ट नेम में मैं शॉर्ट लिखता हूँ एफ एन, फर्स्ट का एफ और नेम का एन।
F N. HTML for HTML.
सेव करता हूँ, कंट्रोल, कंट्रोल प्लस होम, यहाँ पे टैब प्रेस करता हूँ।
HTML heading level.
देखिए
Personal details grouping edit blank.
अभी यहाँ पे एक दिक्कत हो रही है, यहाँ पे सिर्फ एक एडिट बॉक्स डिस्प्ले हो रहा है। अब एडिट बॉक्स हमसे मांगना क्या चाह रहा है ये हम लोग कैसे दिखाएं? सो, इसके लिए जो लो क्वालिटी जो डेवलपर्स होते हैं वो लोग क्या करते हैं यहाँ पे, या जिन लोगों को एक्सेसिबिलिटी की अवेयरनेस नहीं होती वो क्या करते हैं यहाँ पे ऊपर में हेडिंग लेवल टू में या सिंपल एक पी टैग में, स्पैन टैग में, जो भी टैग उनको मिलता है दिमाग में आता है वो लेते हैं और वहाँ पे सिंपल एक टेक्स्ट लिख देते हैं, लाइक ऐसा। देखिए मैं दिखाता हूँ ऐसे, लाइक मैं यहाँ पे लिखता हूँ,
HTML line HTML. Less legend greater carriage return. Less legend blank.
मैं यहाँ पे लिखता हूँ let's see H three, यहाँ पे लिखता हूँ
Less H 3 H 3 greater. F I R S E first A E name colon. Less slash H 2 H 2 greater.
सॉरी यहाँ पे थ्री, सेव करता हूँ।
Greater 2 3. HTML forms HTML form HTML heading level 1 8 and distracted grouping personal details.
देखिए
Heading level 3 first name colon. Edit.
तो यहाँ पे अब जिन लोगों को नहीं पता होगा या जिन लोग मतलब थोड़े से कम लाइक सोच पा रहे होंगे उन लोगों को बताता हूँ, वो लोग पूछेंगे मुझसे तो यहाँ पे तो ठीक है, यहाँ पे डिस्प्ले तो हो ही रहा है, यहाँ पे क्या दिक्कत है?
Heading level 3 first name colon. Edit.
यहाँ पे हम लोग लिख देंगे अपना फर्स्ट नेम जो भी है, कुछ भी जो भी है, ठीक है।
Personal. K K L S S F.
तो यहाँ पे क्या दिक्कत है? फालतू का यहाँ पे आप हम पे इल्जाम लगा रहे हो लक्ष्मण भाई। देखिए अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल प्लस होम प्रेस करता हूँ,
Out of grouping heading level 1 HTML forms.
टैब प्रेस करता हूँ, देखा क्या दिक्कत है?
Edit blank.
आप एरो डाउन एरो करके तो मैं पढ़ पा रहा हूँ, लेकिन सीधा फोकस जाने पे यहाँ पे नहीं बोल रहा कि ये इनपुट फील्ड किस चीज़ के लिए है, and that is the accessibility issue, ठीक है। सो इसके लिए एक अलग से टैग बनाया गया है, किसी भी इनपुट पे उसका नाम स्पेसिफाई कराने के लिए अलग से एक टैग है HTML में, वो हमें सीखना पड़ेगा। So let's learn it.
HTML HTML less legend greater personal detail less H3 less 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 H unselected line feed.
तो मैं यहाँ पे हेडिंग थ्री को हटा देता हूँ। अब देखिए ध्यान से,
Less legend blank.
तो एक टैग है जिसका नाम है लेस लेबल ग्रेटर। अरे आप इनपुट पे क्या लगा रहे हैं, लेबल ही तो लगा रहे हैं, आपका टॉकबैक नहीं बोलता कभी कभी अनलेबल्ड बटन, वहाँ पे क्या नहीं लगा होता है, लेबल नहीं लगा होता। तो बस लेबल लगाने के लिए क्या चाहिए, एक लेबल टैग, तो लेबल टैग लगा दिया।
Less legend blank.
तो less L A B E L label, लेबल, स्पेस कर दिया।
Less L A B E L. Label space.
अब देखिए लेबल जैसे आप स्पेस करोगे तो यहाँ पे आपको एक एट्रीब्यूट देना पड़ेगा, इसका नाम क्या है, for attribute, F O R for equals.
F O R four equals quote quote quote
अब जैसे ही आप फोर एट्रीब्यूट लगाओगे तो फोर, फोर का मतलब क्या है, फोर का मतलब क्या है बताइए आप लोग। फोर का मतलब क्या है, इतना तो आप लोगों को इंग्लिश आती होगी ना। फोर का मतलब क्या है, फोर का मतलब यही है ना, लिए, लिए, राइट। तो यहाँ पे हमसे ये पूछ रहा है कि लेबल तो लगाना है, किसके लिए लगाना है, लेबल तो लगाना है, किसके लिए लगाना है। लाइक मैं बोलूँ कि ये सामान जाके दे दो, किसको दे दो, किसको दे दो, deliver this thing, but whom, to whom, deliver तो करना है बट टू हुम, किसको करना है, ठीक है। तो उस इंसान को, लाइक मैं बोलूँ कि ये सामान डिलीवर करके आ-, आओ, तो मैं उसका जो है वो मतलब पता कैसे बताऊंगा, उसके एड्रेस से बताऊंगा ना, उसका एड्रेस यहाँ पे रहता है, हम्म, फलाना ढिमकाना स्टेट में, फलाना ढिमकाना, अ, सिटी में, हाँ उस वाले गली में, इतने नंबर हाउस नंबर में, उस वाले अपार्टमेंट में रहता है, वगैरह वगैरह जो भी है। लेकिन यहाँ पे वेब पेज में HTML कैसे डिफाइन करेंगे, जैसा कि मैंने बताया था, अगर आप लोगों को ध्यान हो कि आईडी एट्रीब्यूट के थ्रू हम लोग किसी भी एक एलिमेंट का आईडी, आइडेंटिटी डिफाइन करते हैं, एक यूनिक एड्रेस डिफाइन करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे जब हमसे मांग रहा है कि लेबल लगाना है, किस पे लगाना है, तो हम लोग उसका क्या करेंगे, उस एलिमेंट का यूनिक एड्रेस यानी कि जो आईडी हम लोगों ने स्पेसिफाई किया था वो आईडी दे देंगे, ठीक है। अब जिन लोगों ने मेरे पहले के वीडियोस देखे होंगे तो उन लोगों को पता होगा कि रेफ इक्वल्स टू, जो मैं एलिमेंट की आईडी लिख रहा था उसमें मैं आईडी के नाम से पहले हैश दे रहा था, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को हैश सिंबल नहीं यूज़ करना, ठीक है। सिंपल आपको जो आईडी लिखा है टेक्स्ट वही आपको दे देना है। तो मेरा आईडी क्या था, एफ एन, तो देखिए F N greater first name,
quote quote F N carriage return greater F I R S T first space N A M E name colon less slash L A B E L label greater
save करता हूँ, देखिए मेरा कोड ऐसा हो गया,
less legend greater personal detail less label for equals quote F N quote greater first name colon less slash label greater less input type equals quote text quote equals quote F N quote greater
सेव कर दिया,
HTML forms dash Google Chrome HTML HTML heading level 1 HTML forms.
रिफ्रेश कर दिया, देखिए डाउनलोड करता हूँ, नहीं कंट्रोल प्लस होम प्रेस करता हूँ।
In this practical we will learn heading level 1
अब यहाँ से टैब प्रेस करता हूँ, देखिए जैसे टैब प्रेस करूँगा,
personal details grouping first name colon edit blank
देखा यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी इशू गायब हो गई, और यहाँ पे आप लोग रीड भी कर पाओगे ये जो टेक्स्ट, देखिए
personal details first name colon edit out of edit F I R S T space N A M E colon edit space
तो यहाँ पे लेटर्स में डिस्प्ले भी हो रहा है जो नेम है, ठीक है। ओके गाइस, सो अगर आप लोग चाहते हो कि लाइक लेबल और इनपुट फील्ड एक के नीचे में एक डिस्प्ले हो जैसे अदर फॉर्म में होता है, तो आप लोग दोनों के बीच में बी आर टैग का भी यूज़ लगा, मतलब बी आर टैग को भी यूज़ कर सकते हो। It's depend on you. And एक जानकारी के लिए बता दूं कि इनपुट टैग और लेबल टैग जितने भी टैग्स होते हैं ना, ये सारे के सारे इनलाइन टैग्स होते हैं, यानी कि आप इनको लिखते जाओगे और ये एक के बगल में एक में डिस्प्ले होते जाएंगे, ठीक है।
सो, ये बात है, इसलिए इनको एक के नीचे में एक डिस्प्ले करने के लिए आपको बी आर टैग का यूज़ करना पड़ेगा। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। एंड, uh, आप लोगों को एक वर्क असाइन करता हूँ कि आपको फर्स्ट टाइम के इस फाइल को डाउनलोड करनी है, या इस फाइल को बिना डाउनलोड किए भी आप लोग को जो है वो मेरा वीडियो देख के फर्स्ट नेम का इनपुट फील्ड बनाना है, और फर्स्ट नेम का इनपुट फील्ड बनाने के बाद मेरे वीडियो को कर देना है साइड में, ठीक है, या दोस्तों में करके शेयर कर देना है, आप लोगों को दोस्तों में शेयर कर, कर देना है। उसके बाद मोबाइल को साइड रखना है और खुद से एक बार ट्राई करना है कि आप लोग सेम, अ, टाइप का इनपुट फील्ड फुल एक्सेसिबिलिटी के साथ लास्ट नेम का इनपुट फील्ड कैसे बना सकते हैं। यानी कि मैं ऐसा चाहता हूँ कि आप लोग कुछ ऐसा करो कि, अ, फर्स्ट नेम के नीचे में लास्ट नेम का एट बॉक्स डिस्प्ले हो, जिस पर टैब प्रेस करते ही पहले आए first name colon eight blank और वापस से टैब प्रेस करने पे आए last name colon eight blanks. तो सेम टाइप बिल्कुल सेम है, तरीका बिल्कुल सेम है, खाली आपको नाम चेंज करना है। सो आप लोग कर लोगे, आप लोगों का प्रैक्टिस में हो जाएगी। So guys do it and best of luck. So guys मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। एंड वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, चैनल में पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, और वीडियो पे अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को दोस्तों में शेयर करिएगा। चलिए गाइस गुड बाय।